हाउस वाइफ कितनी छोटी सी है ये सब्द और महत्व भी कम ही देते हैं इसे सब अगर पूछे इनसे कोई ये सवाल क्या करती है आप और उसका दे कोई ये जबाब जी मैं हाउस वाइफ हूँ जट से बदल जाते हैं पूरे चेहरे का भाब मुख पे एक हल्की सी मुश्का कुछ ना करने की एहसास दिलाती है क्या सच में इतनी कम हमियत एक हाउस वाइफ की होती है सुवच से राग तक बिना रुके घर का सारा काम करना आसानी होगा गई सब ही कर लेंगे इसमें ऐसा क्या मुश्किल है क्यों सही कहाना जितने लोग सब के लिए अलग-अलग खाना बनाना ये तो बाय हार का खेले सब के लिए इसमें क्या सुनाना जारू पोचा लगाना करना पूरे घर की साप सपाई ये तो हम भी कर लेते हैं पर ओपिस का काम कौन समालेगा मेरे भाई चलो मानली सबकी सारी बात लेकिन रोजमनरक की कुछ बाते साजा करते हैं आपके साथ स्कूल जाते वक्त या ओफिस जाते समय हर चीज का जगे पर होना जी हाँ इनी की जिम्मेदारी है ये पर ये कभी नहीं जाता ना पढ़ाय करते वक्त या मैच देखते समय चाई की तलब लगी एक कब चाई बनाने की भी जिम्मेदारी इनी पर होगी अज संडे चुट्टी का है दिन अच्छा सा पकवान है खाना आपकी तो हो गई चुट्टी पर खाना तो इनी को है बनाना संचित में कहें तो हम सब की जरूरता का एक ही हटिकाना बिना इसके किसी भी हाउस का मुस्की हसम होगा अगर चलानी है बिना किसी परेसानियों के लाइफ तो सबसे जरूरी है हर घर की हाउस वाइफ झालानी है झालानी है झाली है झालानी न जरूरी है झाल